हेलो दोस्तों, lucent bihar gk के इस वीडियो में आपका welcome है दोस्तों। तो ये वीडियो का तीसरा पार्ट दोस्तों, इससे पहले भी दो पार्ट बनाए जा चुके हैं, वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हैं दोस्तों। तो इस प्रकार से मिलने वाले दोस्तों आपको एक हज़ार महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिलने वाले दोस्तों, जो कि bihar gk के एग्जाम के अंदर बार बार पूछे जा रहे हैं दोस्तों, और नेक्स्ट एग्जाम में डेफिनेटली आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों। अगर डेली आपको lucent bihar gk की वीडियो प्राप्त करनी है दोस्तों तो study read out चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा लीजिए दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। क्वेश्चन है, bihar आने वाला चर्चित विदेशी यात्री सबसे पहला कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, मेगस्थनीज आया था सबसे पहले चर्चित विदेश यात्री। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने बोध गया में महाबोधि वृक्ष को क्षति पहुंचाई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, शशांक ने पहुंचाई थी महाबोधि वृक्ष को क्षति। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त मौर्य मगध का नरेश कब बना था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 321 ईसा पूर्व में बना था मगध का नरेश चंद्रगुप्त मौर्य। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म के प्रचार हेतु अशोक ने श्रीलंका किसे भेजा था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, महेंद्र को श्रीलंका भेजा था बौद्ध धर्म के प्रचार हेतु। नेक्स्ट है, मौर्यकालीन पाटलिपुत्र नगर प्रशासन के संबंध में जानकारी का प्रमुख स्रोत कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इंडिका है, जो कि मौर्यकालीन पाटलिपुत्र नगर प्रशासन का जानकारी स्रोत है। मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शासक के अधीन प्रारंभ हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बिंबिसार के शासन के अधीन प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट है, प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किसके काल में हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अजातशत्रु के काल में हुआ था प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन। नेक्स्ट है, किस शासक के शासनकाल के समय मगध पर 12 वर्षों का भीषण अकाल पड़ा था? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, Chandragupta Maurya के शासनकाल में पड़ा था 12 वर्षों का भीषण अकाल। क्वेश्चन है, ईसा पूर्व छठी सदी में विश्व का प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, वैशाली में थी प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था। नेक्स्ट है, गार्गी संहिता में पाटलिपुत्र पर यवनों के आक्रमण का उल्लेख है। यह आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, Pushyamitra Shunga के शासनकाल में आक्रमण हुआ था। नेक्स्ट है, bihar में स्थित महाजनपदों के बारे में किससे जानकारी मिलती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अंगुत्तर निकाय से जानकारी मिलती है। नेक्स्ट है, प्राचीन भारत में सोलह महाजनपदों में एक है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अंग है एक महाजनपद। नेक्स्ट है, bihar के लिए सर्वाधिक प्राचीन साहित्यिक स्रोत कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अर्थवेद है सबसे प्राचीन साहित्यिक स्रोत। नेक्स्ट है, मगध के किस परवर्ती गुप्त शासक ने अश्वमेध यज्ञ का आयोजन किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Aditya Sen ने किया था अश्वमेध यज्ञ का आयोजन। नेक्स्ट है, आर्यभट्ट का संबंध किस नगर से था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, पाटलिपुत्र से संबंधित थे आर्यभट्ट। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त मौर्य का मौर्य का राजप्रसाद कहाँ स्थित था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कुम्हारर में स्थित था राजप्रसाद चंद्रगुप्त मौर्य का। नेक्स्ट है, bihar में साढ़े सात फीट ऊंची बुद्ध देव की एक पीतल की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सुल्तानगंज से प्राप्त हुई है साढ़े सात फीट ऊंची बुद्ध देव की पीतल की मूर्ति। नेक्स्ट है, भारत की प्रथम राजधानी होने का श्रेय किसको प्राप्त है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पाटलिपुत्र को प्राप्त है प्रथम राजधानी होने का श्रेय। नेक्स्ट है, बिंबिसार एवं अजातशत्रु किस वंश का था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हर्यक वंश का था अजातशत्रु और बिंबिसार। नेक्स्ट है, bihar में धातु प्रस्तर युगीन अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी से, मतलब चिरांद से, चेचर व सोनपुर से और मनेर से। तो इन सभी स्थानों से मिले हैं धातु प्रस्तर युगीन अवशेष। नेक्स्ट है, यूनानी दूत डायमेक्स के आगमन मगध के किस शासक के दरबार में हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बिंबिसार के दरबार में हुआ था। नेक्स्ट है, मगध के परवर्ती गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कृष्णगुप्त था परवर्ती गुप्त वंश का संस्थापक। नेक्स्ट है, Bihar के प्राचीन राजवंशों के निम्नांकित में से कौन शामिल नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी मोखरी वंश इसमें शामिल नहीं है। नेक्स्ट है, विदेह राज्य का उल्लेख सबसे पहले किस ग्रंथ में है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी यजुर्वेद के अंदर है सबसे पहले विदेह राज्य का उल्लेख। नेक्स्ट है, बिंबिसार ने किस राजकुमारी के साथ विवाह किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी के साथ, मतलब कौशल देवी के साथ, चेलन्ना के साथ, शेमा के साथ, इन तीनों के साथ शादी की थी बिंबिसार ने। नेक्स्ट है, नालंदा में स्थित बड़ा गांव का पता किससे लगाया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी कनिंघम से पता लगाया गया था। नेक्स्ट है, पुरातत्ववेदा कनिंघम ने Bihar में किसकी खोज की? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी की, मतलब केसरिया स्तूप की। ऑप्शन नंबर बी है लोरिया अरेराज का अशोक स्तंभ। ऑप्शन नंबर सी है बसाट के अवशेषों के आधार पर वैशाली के प्राचीन स्थल की। तो इन तीनों की खोज की थी कनिंघम ने। नेक्स्ट है, गया के समीप नागार्जुनी की पहाड़ी में प्रसिद्ध गोपी गुफा का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी दशरथ ने करवाया था गोपी गुफा का निर्माण। नेक्स्ट है, यूनानी दूत डायमेक्स का आगमन मगध के किस शासक के दरबार में हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिंदुसार के दरबार में हुआ था। नेक्स्ट है, बोध गया के महाबोधि मंदिर की स्थापना कहाँ हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी गुप्त काल में हुई थी महाबोधि मंदिर की स्थापना। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त प्रथम का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी पाटलिपुत्र में हुआ था चंद्रगुप्त प्रथम का राज्याभिषेक। नेक्स्ट है, कण्व वंश के उपरांत पाटलिपुत्र का कुछ समय के लिए किस वंश के राजाओं ने शासन किया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी मित्र वंश के राजाओं ने शासन किया था। नेक्स्ट है, Bihar सहित पूर्वी भारत में आर्यों के विस्तार में सहायक था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी लोहे का उपयोग सहायक था आर्यों के विस्तार में। नेक्स्ट है, महात्मा बुद्ध ने पाटलिपुत्र के विनाश के कारणों की भविष्यवाणी की थी, उसमें सम्मिलित थी। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी सम्मिलित थी, मतलब बाढ़, अग्नि और आंतरिक कलह, इन तीनों के कारण ही पाटलिपुत्र का विनाश का जो कारण है उसकी भविष्यवाणी की थी महात्मा बुद्ध ने। नेक्स्ट है, मगध राजवंश का प्रारंभ किससे होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बृहदंत से होता है मगध राजवंश का प्रारंभ। नेक्स्ट है, प्राचीन भारत का विख्यात राजनीतिज्ञ वस्कार किसके दरबार में मंत्री पद पर सुशोभित था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अजातशत्रु के शासनकाल में था। नेक्स्ट है, ईसा पूर्व छठी शताब्दी में मगध में कौन राज्य स्थापित था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हयंक वंश का राज्य स्थापित था छठी शताब्दी में। नेक्स्ट है, मौर्यकालीन इतिहास के महत्वपूर्ण साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कुम्हार से प्राप्त हुए हैं महत्वपूर्ण साक्ष्य। नेक्स्ट है, चिरांद का पुरातात्विक स्थल किससे संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नियोलिथिक संस्कृति से संबंधित है। नेक्स्ट है, bihar के निवासियों का व्रात्य गया है, यह सर्वप्रथम किस ग्रंथ में आया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पंचविंश ब्राह्मण ग्रंथ में आया है। नेक्स्ट है, पाली ग्रंथों में उग्र उग्र सेन का उल्लेख किस राजा के लिए हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, महापद्मनंद राजा के लिए उल्लेख हुआ है पाली ग्रंथों में उग्रसेन का। नेक्स्ट है, प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन कब हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन। नेक्स्ट है, वज्जी संघ में कौन सा राज्य सम्मिलित नहीं था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चेदी राज्य सम्मिलित नहीं था वज्जी संघ में। नेक्स्ट है, मगध राज्य में कलिंग का विलय सर्वप्रथम किसने किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, महापद्मनंद ने किया था कलिंग का विलय। नेक्स्ट है, Bihar में ताम्रप्रस्तर युग के परवर्ती चरण के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी से, मतलब चिरांद, चेचर, सोनपुर एवं मनेर, इन तीनों से प्राप्त हुए हैं परवर्ती चरण के अवशेष। मगध तथा अंग महाजनपद की पद की कौन सी नदी पृथक करती थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चंपा नदी पृथक करती थी। नेक्स्ट है, मगध राज्य की आरंभिक राजधानी कहाँ थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गिरिव्रज थी प्रारंभिक राजधानी मगध राज्य की। नेक्स्ट है, हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद मगध के अंतर्गत एक विस्तृत साम्राज्य स्थापित करने वाला प्रथम शासक कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आदित्य सेन था प्रथम शासन स्थापित करने वाला। नेक्स्ट है, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कुंडग्राम में हुआ था महावीर का जन्म। नेक्स्ट है, मगध साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बिंबिसार था मगध साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक। नेक्स्ट है, गुप्त साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पाटलिपुत्र थी गुप्त साम्राज्य की राजधानी। नेक्स्ट है, किस शासक से श्रीलंका के राजा मेघवर्मन ने गया में एक बौद्ध मठ स्थापित करने की अनुमति मांगी थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, समुद्रगुप्त ने अनुमति मांगी थी। नेक्स्ट है, तीरभुक्ति आधुनिक दरभंगा का राज्यपाल कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गोविंद गुप्त था तीरभुक्ति का राज्यपाल। नेक्स्ट है, किस शासक ने वैशाली में लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चंद्रगुप्त प्रथम ने किया था कुमार देवी से विवाह। नेक्स्ट है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना का, का युग कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, गुप्त युग है, जो कि नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना का युग है। नेक्स्ट है, Bihar के भौगोलिक क्षेत्र की चर्चा सर्वप्रथम किस साहित्यिक रचना में मिलती है? तो उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, शतपथ ब्राह्मण में मिलती है। नेक्स्ट है, bihar के प्राचीन व नवीन नगरों के युग्मों में से कौन सा युग्म असत्य है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, Vaishali Bhagalpur. तो ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है प्राचीन और नवीन नगरों में से। इसके अलावा पाटलिपुत्र को पटना कहा गया है, बिल्कुल सही है। वज्रासन को बोध गया है, सही है। उदंतपुर को bihar शरीफ कहा गया है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे जो वैशाली को भागलपुर कहा गया है, ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है। नेक्स्ट है, bihar के पटना तथा गया का जिला किस महाजनपद में सम्मिलित था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मगध महाजनपद में सम्मिलित था। नेक्स्ट है, मगध साम्राज्य का उत्कर्षण प्रारंभ कहाँ हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बिंबिसार के शासनकाल में प्रारंभ हुआ था उत्कृष्ट प्रारंभ मगध साम्राज्य का। नेक्स्ट है, bihar में मौर्यकालीन अभिलेख मिले हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ये सभी, मतलब लोरिया अरेराज से, लोरिया नंद नंदनगढ़ से, रामपुरवा से, इन तीनों स्थान से प्राप्त हुए हैं bihar में मौर्यकालीन अभिलेख। नेक्स्ट है, सबसे पहले विदेह राज्य का उल्लेख कहाँ से प्राप्त होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यजुर्वेद से प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, वज्जी संघ में कितने गणराज्य निहित थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आठ गणराज्य निहित थे वज्जी संघ में। नेक्स्ट है, अशोक महान का राज्यारोहण कब हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व हुआ था अशोक महान का राज्यारोहण। नेक्स्ट है, मगध साम्राज्य में कलिंग का विलय सर्वप्रथम किसने किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, महापद्मनंद ने किया था कलिंग में विलय मगध साम्राज्य में। नेक्स्ट है, bihar निम्नलिखित में से किस महापुरुष का कार्यस्थल रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, महात्मा बुद्ध का कार्यस्थल रहा है bihar. नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस बौद्ध संगीति का आयोजन bihar क्षेत्र के अंदर नहीं हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन bihar में नहीं हुआ था। नेक्स्ट है, सुल्तानगंज से प्राप्त बुद्ध की कांस्य मूर्ति किस शैली का सर्वोत्कृष्ट उदाहरण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, गुप्त काल की कला का सर्वोत्तम उदाहरण है। नेक्स्ट है, bihar में देव बर्नाक से प्राप्त अभिलेख में परवर्ती गुप्त शासकों में तीन गुप्त शासकों के नाम अंकित है, देवगुप्त, विष्णुगुप्त और तीसरा कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जीवित गुप्त द्वितीय है तीसरा नाम। नेक्स्ट है, पावापुरी का संबंध किससे है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, भगवान महावीर के निर्वाण क्षेत्र से संबंधित है पावापुरी। नेक्स्ट है, गुप्तकालीन मुहरें कहाँ से प्राप्त हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सासाराम से प्राप्त हुई है गुप्तकालीन मुहरें। नेक्स्ट है, नंद वंश की स्थापना किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, महापद्मनंद ने की थी नंद वंश की स्थापना। नेक्स्ट है, चीनी यात्री इसिंग ने bihar का भ्रमण कब किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, छह सौ तिहत्तर ईस्वी में किया था इसिंग ने bihar का भ्रमण। नेक्स्ट है, पाटलिपुत्र की स्थापना करने वाला उदयन अजातशत्रु का उत्तराधिकारी था, वह किस वंश से संबंधित था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हर्यक वंश से संबंधित था। नेक्स्ट है, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कब हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में हुआ था तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन। नेक्स्ट है, द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, वैशाली में हुआ था। नेक्स्ट है, bihar में आदि मानव के उपस्थिति के आरंभिक साक्ष्य किस युग के हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पूर्व प्रस्तर युग के हैं आदि मानव के उपस्थिति के साक्ष्य। नेक्स्ट है, गोपी गुफा का संबंध किस शासक से है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, दशरथ दशरथ से संबंधित है गोपी गुफा। जैन तीर्थकर वसु पूज्य की जन्मस्थली कहाँ थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चंपा नगरी थी जैन तीर्थकर वसु पूज्य की जन्मस्थली। नेक्स्ट है, मगध की कौन सी राजधानी पहाड़ियों से घिरी थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, राजगीर थी, जो कि पहाड़ियों से घिरी राजधानी थी। नेक्स्ट है, महागोविंद नामक वास्तुकार जो दरबार में था, उसने किसका निर्माण किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, राजगृह राजधानी का निर्माण किया था। नेक्स्ट है, प्राचीन विश्वविद्यालयों में से bihar में कौन स्थित थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ए व बी दोनों, मतलब विक्रमशिला और नालंदा, ये दोनों ही विश्वविद्यालय प्राचीन bihar में स्थित थे। जैन तीर्थकर महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कुड़ग्राम में हुआ था। नेक्स्ट है, मगध की आरंभिक राजधानी कौन सी थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, राजगीर थी आरंभिक राजधानी मगध की। नेक्स्ट है, भारत की प्रथम राजधानी होने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पाटलिपुत्र को प्राप्त है प्रथम राजधानी होने का श्रेय। नेक्स्ट है, जरासंध की राजधानी कहाँ थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, राजगृह में थी जरासंध की राजधानी। नेक्स्ट है, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना कब हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 455 ईसा पूर्व हुई थी पाटलिपुत्र नगर की स्थापना। नेक्स्ट है, किस मौर्य शासक ने कलिंग पर विजय प्राप्त की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अशोक था, जिसने कलिंग पर विजय प्राप्त की थी। नेक्स्ट, bihar के किस स्थान से मौर्य किस स्थान से मौर्य काल में बने जैन तीर्थकरों की प्रतिमा प्राप्त हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, लोहानीपुर से प्राप्त हुई है। नेक्स्ट है, किस नगर से महात्मा बुद्ध का घनिष्ठ संबंध रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ये सभी से, मतलब बोध गया, वैशाली और राजगीर, इन तीनों नगरों से महात्मा बुद्ध का घनिष्ठ संबंध रहा है। नेक्स्ट है, किस शासक ने गया के निकट बराबर की पहाड़ियों पर आजीविकों के लिए गुफाओं का निर्माण करवाया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अशोक ने करवाया था गुफाओं का निर्माण। नेक्स्ट है, पुष्यमित्र शुंग का शासन कब प्रारंभ हुआ था? पचासी ईसा पूर्व में प्रारंभ हुआ था पुष्यमित्र शुंग का शासन। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त मौर्य ने मगध की सत्ता किसकी सहायता से प्राप्त की? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चाणक्य की सहायता से प्राप्त की थी। नेक्स्ट है, अंग महाजनपद की राजधानी, अंग महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चंपा में थी अंग महाजनपद की राजधानी। नेक्स्ट है, मेगस्थनीज का पाटलिपुत्र आगमन कब हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 315 ईसा पूर्व में हुआ था पाटलिपुत्र में आगमन। नेक्स्ट है, तृतीय बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मेघालिपुत तिस्स ने की थी तृतीय बौद्ध संगीति की अध्यक्षता। नेक्स्ट, मगध महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, राजगीर में थी मगध महाजनपद की राजधानी। नेक्स्ट है, चीनी यात्री हेनसांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था चीनी यात्री हेनसांग ने। नेक्स्ट है, हेनसांग ने पाटलिपुत्र की यात्रा किस वर्ष में की? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 635 ईस्वी में की थी पाटलिपुत्र की यात्रा। नेक्स्ट है, बोध गया में महाबोधि वृक्ष को क्षति पहुंचाने वाला शासक कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, शशांक था, जिसने क्षति पहुंचाई थी महाबोधि वृक्ष को।